नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में 90,700 प्राथमिक शिक्षकों के नियोजन की प्रक्रिया अब शुरू हो गई है। आपको बता दें कि पहले से ही आवेदन लिए जा रहे थे, लेकिन अब काउंसलिंग की प्रक्रिया का शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। आपको बता दें कि इस खबर को लेकर लगातार ये चर्चा हो रही थी कि कब काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू की जाएगी, इससे संबंधित जानकारी कब दी जाएगी। तो आपको बता दें कि शिक्षा विभाग की तरफ से अब इसको लेकर जानकारी सामने आ गई है और शिक्षकों के नियोजन की प्रक्रिया का रास्ता पूरी तरीके से साफ हो गया है। पाँच, सात और बारह जुलाई को अलग-अलग स्तरों पर काउंसलिंग की जाएगी। क्या जानकारी है आपको बताते हैं। शिक्षा विभाग ने 90,700 प्राथमिक और मध्य शिक्षकों के नियोजन के लिए काउंसलिंग की अधिसूचना जारी कर दी है। नगर निकायों के लिए जिला मुख्यालयों पर पाँच जुलाई को, प्रखंड नियोजन इकाई के लिए जिला मुख्यालयों पर सात जुलाई को और पंचायत नियोजन इकाइयों में नियोजन के लिए बारह जुलाई को प्रखंड मुख्यालयों पर काउंसलिंग कराई जाएगी। यह काउंसलिंग ओपन कैंप के जरिए कराने का निर्णय लिया गया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार की तरफ से यह अधिसूचना जारी की गई है। काउंसलिंग प्रक्रिया में केवल उन नियोजन इकाइयों में काउंसलिंग नहीं कराई जाएगी जहां दिव्यांगों के आवेदन प्राप्त हुए हैं। दरअसल यह काउंसलिंग उन नियोजन इकाइयों में कराई जा रही है जहां दिव्यांगों के आवेदन प्राप्त नहीं हुए। ऐसे नियोजन इकाइयों में पहले से तैयार मेधा सूची का अनुमोदन अब बिहार पंचायती राज अधिनियम दो हज़ार इक्कीस की धारा छियासठ के तहत परामर्शी समिति की तरफ से किया जाएगा। अधिसूचना के मुताबिक सभी अभ्यर्थियों को काउंसलिंग का मौका दिया जाएगा, लिहाजा उन्हें काउंसलिंग के लिए निर्धारित कैंपों पर सभी प्रमाण पत्रों के साथ बुलाया जाएगा। हाईकोर्ट के आदेश के आलोक में अधिसूचना में कहा गया कि दिव्यांगों को शिक्षक के पद पर नियुक्त करने के लिए अंतिम तिथि पच्चीस जून निर्धारित है। आपको बताएं कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक की तरह ही अब 90,700 अधिक प्राथमिक शिक्षकों का नियोजन भी पंचायत परामर्शी समिति ही कराएगी। शिक्षा विभाग ने इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। दो जुलाई तक औपबंधिक मेधा सूची की तैयारी व प्रकाशन, तीन से नौ जुलाई मेधा सूची पर आपत्ति, बारह जुलाई प्राप्त आपत्तियों का निराकरण, पंद्रह जुलाई मेधा सूची का अंतिम प्रकाशन, चौबीस जुलाई जिला की तरफ से मेधा सूची का अनुमोदन, सत्ताईस जुलाई मेधा सूची का सार्वजनिकरण, दो अगस्त नगर निकाय के लिए काउंसलिंग, चार अगस्त प्रखंड नियोजन इकाई के लिए काउंसलिंग, नौ अगस्त पंचायत नियोजन इकाई के लिए काउंसलिंग। तो आपको बता दें कि शिक्षक नियोजन प्रक्रिया से संबंधित काउंसलिंग की प्रक्रिया कैसे होगी, इसको लेकर पूरा शेड्यूल जारी कर दिया गया है और अब जल्द ही इस प्रक्रिया के तहत शिक्षकों का नियोजन करा लिया जाएगा। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।